दोस्तों, भोले भंडारी, आज दिनांक 8 अप्रैल 2021 है। मैं मंगल आपका दोस्त, ये वीडियो मेकर, एक आंदोलनकारी, महान भारत आंदोलन, the world family movement, mission great India, Shri Yantra research foundation. अभी हम जो बोलने जा रहे हैं उसका आप अंतिम वाक्य सुन लीजिए। पहले हम जो स्टेटमेंट अभी बोलने जा रहे हैं, देने जा रहे हैं, वह प्रकृति का है, देववाणी है, उसका अंतिम वाक्य सुन लीजिए। वह क्या है कि यह जो बोला गया है, बोला जा रहा है, अभी बोला जाएगा, उसमें आप कहाँ लाई करते हैं? ए नंबर, क्या उपरोक्त उपरोक्त कथन का आप पूरा विश्वास करते हो? जो अभी बोला जाएगा, उपरोक्त कथन है जो, क्या आप इसका पूरा विश्वास करते हो दिल के गहराइयों से? तो ये ए नंबर, ए कैटेगरी है आपकी। दूसरा है, इस कथन का, इस कथन में विश्वास नहीं है, लेकिन हमारी शुभकामनाएँ हैं। आप कह सकते हैं कि भाई इस कथन में मेरा विश्वास नहीं है, लेकिन मेरी शुभकामना है कि ऐसा हो जाए तो कोई बुराई नहीं है। तीसरा है, आप ऐसे भी हो सकते हैं सी नंबर कि यह सब झूठ है, बकवास है, आधारहीन है, ये भटकाव भरा है। देखिए अभी हम जो बोलेंगे, जो हम कहते हैं कि भाई देववाणी ने हमें सुनाया इस बारे में, अच्छा ये ए बी सी जो तीन कैटेगरी हैं, आप चाहें तो आप ये हमें सूचित कर सकते हैं कि आप अपने को ए वाला मानते हैं, बी वाला मानते हैं, सी वाला मानते हैं, क्योंकि इनके आधार पर ही कल हम आपको काम देने वाले हैं। जो भी आप कर सकते हैं उसी के आधार पर आपको जिम्मेवारियां मिलेंगी। वह ए कैटेगरी क्या है? क्या उपरोक्त कथन पर आप पूरा विश्वास करते हैं? वह कथन जो अभी बोला जाएगा, क्या आपके हृदय से की गहराइयों से ये निकलता है कि हाँ ये सही है? सही हो सकता नहीं, सही है, आपका हृदय ये कहता है, तो आप ए नंबर में आते हैं। बी नंबर, इस कथन में मेरा विश्वास नहीं है लेकिन शुभकामनाएं हैं।
भाई ऐसा हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। तो आप बी टी, बी कैटेगरी के आदमी हैं। सी क्या है कि ये आप उल्टे अपोजिट ग्रुप के हैं जो ये सब नहीं मानते, यह सब झूठ है, बकवास है, आधारहीन है, यह भटकाव हो रहा है। आपसे हो सके तो आप हमें अभी बताइएगा हमारे व्हाट्सएप नंबर पर, क्योंकि आगे चलकर तो इतने कॉल और नंबर आएंगे कि शायद उसको उनको स्क्रूटनाइज करना हमारे लिए आसान नहीं हो, क्योंकि ये समय समय की बात है कि बीज कब डाला जाए। इसे ये जो स्टेटमेंट हम दे रहे हैं इसमें आप कह सकते हैं, और हमने भी प्रकृति को कहा है, देववाणी को कहा है कि भाई ये स्टेटमेंट देने की क्या ज़रूरत है, ये स्टेटमेंट देने की क्या ज़रूरत है, तुम चमत्कार कुछ करो, करवाओ। तो देखिए, वह हायर इंटेलिजेंस, वह इन्फिनिट इंटेलिजेंस, उसका अपन मुकाबला नहीं कर सकते, उसका प्लानिंग अपना है, वो कोई काम कैसे करती है वह जाने। इन स्टेटमेंटों को अभी देने में कुछ कारण होंगे, इनसे कुछ काम होते होंगे, इसलिए हमें कोई गुरेज नहीं है, कोई बात नहीं, जैसा वो बोले हम करेंगे। अब आप आज की देववाणी सुनिए। इससे पहले आप एक और चीज़ समझ लीजिए कि अभी जो मैं देववाणी के स्टेटमेंट बोलने जा रहा हूँ उसमें क्यों खास बात एक आदमी में बताई गई है। उसका कारण यह है कि देखिए, एक कार बनती है, उसमें लगभग समझते हैं कि बीस हज़ार कल पुर्जे होते हैं और वे बीस हज़ार कल पुर्जे अपने अपनी जगह फिट होकर काम करें तो ही वह कार चलती है। इस तरह से यदि किसी की कार का इंजन तो मर्सिडीज जैसा है, लेकिन उसमें पहिए नहीं है तो वह काम नहीं करेगी। और अच्छे रोल्स रॉयस से हैं जैसे हैं, लेकिन उसमें बैटरी तो भाई है ही नहीं, तो वह कार आगे नहीं बढ़ेगी। इसी तरह से मानवीय व्यक्तित्व का हम देखते हैं कि भाई किसी के पास कपड़े अच्छे हैं, किसी के पास शरीर अच्छा है, किसी का मन अच्छा है, आत्मा अच्छी है, किसी की जाति अच्छी है, किसी के पास धन अच्छा है, कोई स्पीच में बड़ा बड़ा चढ़ा है, कोई पढ़ाई में बड़ा चढ़ा है, कोई विद्वत्ता में बड़ा चढ़ा है, कोई बहादुर है, कोई डरपोक है, कोई दूरदृष्टि वाला बहुत है, किसी को ईश्वरीय मंजूरी मंजूरी है, किसी को नहीं है, कोई किसी में पवित्रता है, किसी में पवित्रता नहीं है।
किसी ने ट्रेनिंग ली है, किसी ने नहीं ली, किसी को अनुभव हुआ है, किसी को नहीं हुआ है। इन सब का लंपसम यहाँ पर इस श्री यंत्र में फिट होते हैं गुण। उसके हिसाब से कोई महान आत्मा की जो हम बात अभी करेंगे, उसके हिसाब से होगा। यह नहीं हो सकता कि भाई इस आदमी में बहुत कुछ है, इस आदमी में बहुत कुछ है, इस आदमी में बहुत कुछ है, सब आदमियों में बहुत कुछ अच्छा अच्छा है, लेकिन एक कॉम्बिनेशन नहीं है तो नहीं है उस चीज़ के लिए। अब वह स्टेटमेंट आप सुनिए, अब आपकी देववाणी सुनिए आज की। देखो आपको ये कितना भी अचंभा सा लगे, लेकिन होगा ऐसा ही ऐसा ही है। परमात्मा ने बोला है, आप इसमें किसी तरह का गुरेज न रखें। भाई ठीक है, यदि यह कह रहा है ठीक है, हो तो ठीक है, नहीं हो तो ठीक है। यह मंगल ही वह शख्स है जो ग्रेट सायरन के नाम से बहु प्रतीक्षित है। यह मंगल ही वह शख्स है जो ग्रेट सायरन के नाम से बहु प्रतीक्षित है। यही एक नंबर है। यह मंगल जो इस समय लेखक है, वक्ता है, ये वही शख्स है जो भारत को बुलंदियों पर ले जाएगा और विभीषिकाओं से बचाएगा। यह मंगल, यह जो इस समय लेखक वक्ता आप सुन रहे हैं, देख रहे हैं, ये वही शख्स है जो भारत को बुलंदियों पर ले जाएगा और विभीषिकाओं से बचाएगा। देखो ये देववाणी ने हमें बोला है कि भाई इसको बोल दो, मैंने कहा भाई ठीक है। दूसरे नंबर, यह जिम्मेवारी इसी को दी गई है, यह जिम्मेवारी इसी को दी गई है, सारा देश इसी का आज्ञा पालन करे, सारा देश इसी का आज्ञा पालन करे और ऐसा ही सबको करना पड़ेगा। देखिए दूसरा नंबर, यह जिम्मेवारी इसी को दी गई है और सारा देश इसी का आज्ञा पालन करे और ऐसा ही सबको करना पड़ेगा। तीसरा नंबर देखिए, भारत को भयानक लपटों में, भारत को भयानक लपटों में झुलसने से बचाने का यही रास्ता है कि, यही रास्ता है कि इस रहस्य से पर्दा उठा दिया जाए। तीन नंबर, अभी वह समय है कि भारत को भयानक लपटों से झुलसने से बचाने के का यही रास्ता है कि रहस्य से पर्दा उठा दिया जाए।
और सुनिए देववाणी ने चौथे नंबर पर क्या कहा, अब सारी पब्लिक, अब सारी पब्लिक इन ईवीएम आधारित फर्जी हुक्मरानों के विरुद्ध विद्रोह करेगी, बगावत करेगी। ये भाग जाएँगे, पकड़ लिए जाएँगे। देखो, हम ये बहुत दिनों से कह रहे हैं क्योंकि हमें तो पहले पता था। चार नंबर क्या है कि अब सारी पब्लिक इन ईवीएम आधारित फर्जी हुक्मरानों के विरुद्ध विद्रोह करेगी, बगावत करेगी, ये भाग जाएँगे, पकड़ लिए जाएँगे। हम तो सालों से ये संदेश देते आए हैं क्योंकि परमात्मा हमें संदेश देता है। अब पाँच नंबर देखिए, इन हुक्मरानों के, इन हुक्मरानों के सपोर्टर्स एंड फंडर्स की बुरी हालत हो जाएगी। इन हुक्मरानों के सपोर्टर्स और फंडर्स की बुरी हालत हो जाएगी। लोग इनके साथ, लोग इनके साथ यहूदियों जैसा व्यवहार करने की कोशिश करेंगे। लोग इनके साथ यहूदियों जैसा व्यवहार करने की कोशिश करेंगे, लेकिन मंगल इन्हें, मंगल इन्हें ही नहीं, सबको सुरक्षा देगा, सम्मान देगा, जीवन यापन की मूलभूत सुविधाएँ मुहैया कराएगा, करवाएगा। देखिए पाँच नंबर दोबारा सुन लीजिए, इन हुक्मरानों के सपोर्टर्स और फंडर्स की बुरी हालत हो जाएगी। लोग इनके साथ यहूदियों जैसा व्यवहार करेंगे, करने की कोशिश करेंगे, लेकिन यह मंगल इन्हें ही नहीं सबको सुरक्षा प्रदान करेगा, सम्मान प्रदान करेगा, जीवन की मूलभूत सुविधाएँ मुहैया कराने का प्रयास करेगा और बदले में सब लोग उसी का कहना मानेंगे। देख लीजिए, ये इसके साथ है और बदले में, बदले में लोग उसका कहना मानेंगे और यह सबको मानना ही पड़ेगा। देखो भाई, प्रकृति ने, उस देववाणी ने, उस परमात्मा ने हमें तीन बजे ये कहा, हमने आपको कह दिया। हम कभी-कभी पहले भी ऐसा बोलते थे और आजकल भी बोल रहे हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है। कौन जाने परमात्मा को यही इच्छा हो और कौन जाने नहीं, यह पक्का है कि ऐसा ही होगा।
अब हालतें ऐसी बनेंगी, परमात्मा ऐसी ऐसी हालतें क्रिएट करता जाएगा। आप देखना आप देखना कि यह वाणी, यह देववाणी, यह मंगल सेंटर में होगा और पूरे देश का आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक, धार्मिक, शैक्षिक ढांचा इसके चारों तरफ ही घूमेगा। इसको आप एक स्टेटमेंट की तरह ही ले सकते हैं। इसमें आप एक्टिव पार्ट भी ले सकते हैं। यह आपको देखना है। आगे तो सारी दुनिया इसमें हिस्सा लेगी ही, लेकिन जो जिल जितनी जल्दी जुड़ेंगे वे उतना ही फ़ायदा उठाएँगे। ऐसा ही होने वाला है। यह प्रकृति कुछ सोच समझकर हमसे कहलवा रही है। ये देववाणी सोच समझकर बोलिए। इसके बहुत से कारण हैं, बहुत सी बातें हैं स्पष्ट नहीं की जा सकती। आज इतना ही। जय हिंद, जय भारत।